नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में मैट्रिक व इंटरमीडिएट का रिजल्ट जून अंत तक। Jharkhand में मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट साइंस का रिजल्ट जून महीने के अंत तक आ जाएगा। इंटरमीडिएट कॉमर्स व आर्ट्स का रिजल्ट इसके बाद जारी किया जाएगा। Jharkhand अधिविद्य परिषद द्वारा मैट्रिक व इंटरमीडिएट साइंस की कॉपियों का मूल्यांकन पूरा कर लिया गया है। मैट्रिक एवं आईएससी का रिजल्ट जून महीने के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। इसके बाद इंटरमीडिएट कॉमर्स व आर्ट्स का रिजल्ट जारी होगा। बता दें, Jharkhand से आपने मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा दी है तो रिजल्ट के लिए ज़्यादा इंतजार नहीं करना होगा। मैट्रिक व इंटरमीडिएट साइंस का कॉपियों का मूल्यांकन पूरा कर लिया गया है। मैट्रिक एवं आईएससी का रिजल्ट जून महीने के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। अरब सागर की गर्म हवा और बंगाल की खाड़ी में बने नमी के बादल ने Jharkhand के मौसम का मिजाज बदल कर रख दिया है। यही वजह है कि राज्य में लोगों को भीषण उमस वाली गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। जल्द ही मौसम में होने वाला परिवर्तन लोगों को राहत देने वाला है। मौसम विज्ञान केंद्र रांची के मुताबिक रांची और आसपास के इलाकों में आज आकाश में बादल छाए रहेंगे। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। कहीं कहीं वज्रपात भी हो सकता है। तेज हवा के साथ बारिश की भी संभावना है। Jharkhand आंदोलनकारियों को नए सिरे से चिन्हित करेगी सरकार। Jharkhand में नए सिरे से आंदोलनकारियों के चिन्हितीकरण का आगाज हो गया है। Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने नए प्रपत्र का लोकार्पण किया। इस मौके पर हेमंत सोरेन ने कहा कि देश की आज़ादी से कम नहीं थी Jharkhand अलग राज्य की लड़ाई। सरकार अलग राज्य की लड़ाई में शामिल अंतिम व्यक्ति को भी सम्मान और पेंशन देना चाहती है। Jharkhand अलग राज्य की लड़ाई में शामिल आंदोलनकारियों का नए सिरे से चिन्हितीकरण का कार्य आरंभ हो गया है। राज्य की हेमंत सोरेन सरकार ने Jharkhand मंत्रालय में इससे जुड़े नए प्रपत्र का लोकार्पण किया। इस मौके पर Jharkhand के आंदोलनकारी सांसद शिबू सोरेन बतौर मुख्य अतिथि मौजूद रहे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि जब राज्य अलग हुए तब से आंदोलनकारियों की पहचान की बात तो हो रही है, लेकिन अब तक उनके साथ न्याय नहीं हो सका। मानव तस्करी की शिकार Jharkhand की 10 बच्चियां दिल्ली से मुक्त। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के सार्थक प्रयास से लगातार मानव तस्करी की शिकार बालिकाओं को मुक्त कराकर उनके घरों में पुनर्वासित किया जा रहा है। उसी कड़ी में मानव तस्करी की शिकार Jharkhand के खूंटी जिले की सात बच्चियों एवं गिरिडीह जिले की तीन बच्चियों को दिल्ली से मुक्त कराया गया। महिला एवं बाल विकास विभाग के निदेशक ए डोडे द्वारा सभी जिलों को सख्त निर्देश दिया गया है कि जिस भी जिले के बच्चों को दिल्ली में रेस्क्यू किया जाता है, उन्हें जिले के जिला समाज कल्याण पदाधिकारी एवं बाल संरक्षण पदाधिकारी द्वारा बच्चों को वापस अपने जिले में पुनर्वासित किया जाएगा।
जेएमएम की महुआ मांझी व बीजेपी के आदित्य साहू निर्विरोध राज्यसभा सदस्य निर्वाचित। Jharkhand राज्यसभा की दो सीटों के लिए भाजपा प्रत्याशी आदित्य साहू व झामुमो प्रत्याशी महुआ मांझी की शुक्रवार को जीत की घोषणा की गई। ये निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। चुनाव आयोग की अनुमति मिलने के बाद विधानसभा के प्रभारी सचिव व निर्वाची पदाधिकारी जावेद हैदर ने दोनों की जीत की घोषणा की। 22 वर्षों में चौथी बार राज्यसभा के लिए निर्विरोध निर्वाचन हुआ है। आपको बता दें कि Jharkhand में राज्यसभा की दो सीटों के लिए दो ही उम्मीदवारों ने नामांकन किया था। दोनों उम्मीदवारों के नामांकन पत्रों की स्क्रूटनी पूरी कर इसकी सूचना चुनाव आयोग को भेज दी गई थी। इसके बाद इनके निर्वाचित होने की घोषणा की गई। बेरमो के लैना सिंह ने 10 किलोमीटर की साइकिल रेस जीत कोल इंडिया में पाई नौकरी। आप कभी सोच सकते हैं कि साइकिलिंग आपको बेहतर स्वास्थ्य के साथ नौकरी भी दिला सकती है। जी हाँ, बता दें यहाँ यह संभव हुआ है। विश्व साइकिल दिवस के दिन ऐसे ही एक व्यक्तित्व से रूबरू कराते हैं। बता दें 10 किलोमीटर की साइकिल रेस में चार बार पहला स्थान पाया है। उनके इसी जज्बे और हुनर को देखते हुए कोल इंडिया ने नौकरी दी थी। एक कोई और नहीं बल्कि बेरमो के लैना सिंह हैं। कई दफे स्वर्ण, रजत व कांस्य पदक जीतने वाले लैना सिंह आज भी अपनी कहानी बताते रोमांचित हो जाते हैं। राज्य कर्मियों को अब मिलेगा प्रमोशन। लगभग दो सालों में प्रमोशन की राह ताक रहे कर्मियों के लिए शुक्रवार अच्छी खबर लेकर आई। बता दें, यह खबर सरकारी कर्मियों के प्रमोशन को लेकर है। अब राज्य के कर्मियों के प्रमोशन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। राज्य सरकार ने 24 दिसंबर 2020 से लगी सरकारी कर्मियों के प्रमोशन पर रोक को हटा दी है। राज्य सरकार के निर्देश पर कार्मिक विभाग ने कुछ शर्तों के साथ प्रमोशन पर लगी रोक को हटाते हुए आदेश जारी कर दिया है। इस आदेश के आते ही अब साठ हजार से अधिक पदों पर कार्यरत कर्मचारियों के प्रमोशन का रास्ता साफ हो गया। जल्द ही प्रमोशन को लेकर प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। दुर्घटनाग्रस्त होने से बाल बाल बची राजधानी एक्सप्रेस। टाटा नगर स्टेशन से होकर चलने वाली भुवनेश्वर नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस शुक्रवार को दुर्घटनाग्रस्त होने से बाल बाल बची। जानकारी के अनुसार यह ट्रेन निर्धारित समय से तीन पचास पर पहुँची, लेकिन दोपहर डेढ़ बजे हिजली स्टेशन से खड़गपुर डिवीजन एवं खड़गपुर डिवीजन रेलवे कंट्रोल को ट्रेन के चक्के में खराबी होने की सूचना दी गई। तब तक बी दस कोच के यात्रियों को चक्का खराब होने की जानकारी नहीं थी, लेकिन चक्के से आग की चिंगारी और धुआँ निकलना शुरू हुआ। तब इस कोच में सफर कर रहे यात्रियों में अफरा तफरी मच गई। यात्रियों ने तत्काल ट्रेन अधीक्षक को सूचना दी।
CM Hemant Soren mining lease मामले में 10 जून को सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन माइनिंग लीज आवंटन एवं सीएम के करीबियों के सेल कंपनियों में निवेश मामले में सुनवाई करेगी। इस मामले की अगली सुनवाई 10 जून को होगी। हाई कोर्ट ने राज्य सरकार की दलील खारिज की और कहा कि ये याचिका मेंटेनेबल है। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने राज्य सरकार की दलील खारिज करते हुए कहा कि जनहित याचिका पर सुनवाई होगी, ये मेंटेनेबल है। 10 जून को सीएम हेमंत सोरेन की माइनिंग लीज आवंटन मामले में सुनवाई होगी। गुमला में अंधविश्वास ने एक बच्ची की ली जान। गुमला जिले में अंधविश्वास के चक्कर में एक लड़की को अपनी जान गंवानी पड़ी। सांप काटने के बाद परिजन लड़की को अस्पताल में इलाज कराने की बजाय झाड़ फूंक कराते रहे, जिससे लड़की की स्थिति नाजुक हो गई। अंतिम समय में उसे अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टर ने इलाज के बाद लड़की को मृत घोषित कर दिया। बता दें, मामला घाघरा थाना क्षेत्र के हुंटार गांव की है। डॉक्टरों ने भी झाड़ फूंक की जगह इलाज कराने की बात लोगों से कही। सांप की काटने का इलाज संभव है। धन्यवाद।